ट्रिप लैन कर रहे हो और एक चाहिए आपको बैग एक ट्रैवल बैग जिसमें आप अपने सारे कपड़े बगएरा रखे एक बड़ी इसी ट्रिप माल सको ऐसा कुछ मैं अभी सोच रहा था भी कुछ एक डेड़ महीने पहले ने तो पहली बार मुझे पर्चेस करना था उस बार मनाली लुक लुक आपने नई देखेंए टो डिसक्रिप्शन में लिक देदूगा टाम लाइव होतृ जो की मेरी बजट के अंदर बिल्कुल फृट हो रहा था इस बैग को जितना मैंने यूस किया 9-10 दिन ने से ट्रैवलिंग यूज़ कि अपने घंदों पर तांग पर यह आपको लेना चाहिए नहीं इसका दूसरा जो कलर है वह भी मेरे पास अवेलेवल है वह भी आपको दिखा दूँगा अगर आप इस तरह को कोई बैग लेने की सोच रहे हैं ब्रेंड का पहन के घूम रहे हैं कोई बैग आपके फोटो वगरा काफी वाइब्रेंट आने वाले जब इसके साथ अगराई का ट्रेवल कंटेंट क्रेटर हैं और लुकिंग वाइज मतलब काफी साथ इसमें स्ट्रैप्स वगरा है तो लगता है कि हाँ एक अच्छी क्वाल यह नहीं है मैंने खुद से पर्चेस किया अपने लिए तब यह वीडियो बना रहा हूं यूज करने के बाद तो सारी चीज़े एक दम ओनेस्ट ऑपिनियन के साथ बताऊंगा अब बात करते हैं क्या चमक के साथ अपनी लोगिंग के साथ कमफर्ट भी प्रोवाइट करता काफी टाइम मैं इसके साथ शक्रेंड कर चुका हूं वैसे था टाइम नीयार ट्रेवल रहा कि काफी सारे पूपी देखने के मिल रहां पर देक्स करने के लिए तोर्स वह वह भी आप और बाते ऑचिकली क्या होती है थोड़ा सा बता देता हूं आपको इंट जाता है क्ट और नीचे की साइड मूप करने से क्या होगा हमारी जो नएक होती है यहां पर बॉन होती है वहां से वहांसे टॉर्सौ लैंथ को नाप जाता है वह आप Google पर इसकी जो पीछे का पॉर्ट सेना वो सीधा रहता है जब आप से अपने कमर पर टाओं हुए ना वो सीधा ही रहने वाला है तो यह तो गई कमफर्ट की बाद अभी वड़ते हैं आगे तो चली दोस्तों बात करते हैं हमारी इस बैग में कितना स्पेस है जो पोकिट्स वगर कही है कहां पर किसका उने वाले यहां पर ब्रेंडिंग के अगर में बात करूं तो ट्राइपोल की फु relating कि औहीं एक के нем पे जब 이제 यह एंभारेंfire चार नहीं कुछ कर्पाऊ एक अबना कुछ करने की नीचे की साइड या फेडेट यहां पर पर हुक टाइप देखने की गूम सकते हैं इस तरह की लास्टिक टाइप देखने के कर सकते हैं तो यहां पर आप कोई भी जैसे कोई ट्राइपोड वगए वह आप इस तरह से यहां पर एक चेन देखने के जाती है यहां पर आप अपने शूज वगए रख पाऊगे तो शूज के लिए ऐसा है मतलब जिसका में अंदर का कमपार्टमेंट है और शूज का एरिया है उसके बीच में एक अलग पार्टिशन है आप से खोल के पूरा एक भी बना सकते हैं मतलब जैसा आप इस तरह समझिए यह जैसे बैग है इतना इसके अंदर एक कमपार्टमेंट है उसे आप खोल के या तो पूरा कर लो इसे या फि इसके अंदर आप अपने दो पेर रख सकते हैं मैंने इसमें अपने बूट्स रख रख रखे दे और उसके साथ एक जैकिट तो आप दो पियर अराम से इसमें रख पाऊगे अगर से स्पोर्ट शूज कर सकते हैं और इसके अंदर जो भी आपका समान वगार है वह यहां प इसके अंदर एक पानी की बोटल आप रख सकते हैं उसमें पाइप लगा होता है इसके थुरूब निगल के भार आजाता है और आप अपने ट्रेकिंग वगरा में पानी वगरा पीते रह सकते हैं राइट-एंड साइड में बिल्कुल सेम कंपार्टमेंट है बिल्कुल इस किसी साइस के एक पोकेट जिसमें काफी स्पेस है जो सबसे पहली एड्जस्टमेंट है वह आती हमारे बैक लोड वाली अलब यह वाला जो पीछे का इरिया ना इसको शिफ्ट करने के लिए एंड चैस्ट पर वी एक एड्जस्मेंट आ जाती है जो कि पोजिशन थोड़ी जाती है मतलब यूज करने में थोड़ी दिक्कत होती है तो यहां पर यह चीज नहीं है आप से ऊपर नीचे कर पाऊगे अपने अकोर्डिंग और अपना ब्लूटूथ स्पीकर वगरा इसमें आप अटैच करके यूज कर पाऊगे सब से उपर हमारी है टोल्सों लेंद ज जाए लगरी है मतलब एक इन से जाधा मोटी इसकीप में पैडिंग देखने के जाती है दोनों तरफ आपको नीचे की साइड है यहां पर भी यह पैडिंग जो कि एक इन से जाधा मोटी मुझे लग रही है यह वेस्ट वाली बैल्ट की बात करें जो हमारे वेस्ट पर यहां पर आजाएगा आपके बैग इसमाप कोई भी अपना ऐसा एक्सेस करना हो जैसे कि पाउर बैंक होगे इसमाप लागा के छोड़ रख सकते हैं मतलब छोटी सी है यह डिटेश नहीं हो सकती इसमें लगी रहेगी और एक चीज़ और पूरे बैग के अंदर इस तरह की छ जगा जादा तर लगी हुए जैसा आप यह नहीं होती तो यह एसे लटकी रहती रहती तो इसे लगा दो उपर खेंजो सीधी रुख जाएगी तो यह मुझे काफी चीज़ लगी चोटी-चोटी चीज़ों पर काम किया गया है बैक के अंदर रेंगवर के लिए दोस्तों यहां पर एरिया देखने के मिल जाता है जो यहां हमारा रेंगवर इस तरह से रखा हुआ है इसके अंदर तो यूसफुल होने वाला है ऐसा नहीं है क्वालिटी इसकी काफी सही है यहां पर भी इसकी ब्रेंडिंग की गई है ट्राइपोल गेर ट्राइपोड हो कुछ इस यहां पर लगा पाऊगे इस तरह से इसलिए हो जाती है एक पॉक्ट हमारी हम पर इस तरह से इसमें भी काफी स्पेस इसमार आपके जहां तक है चार या तीशट अराम से इसके इंदर फिट हो जाएंगे खाली इस वाले इरिया में हाँ से खोल सकते हैं दो यह बकल दिये इसमें खोला इस तरह से ओपन हो जाएगा इस तरह से हम यहां से एक्सेस कर सकते हैं अभी मैंने इसमें अपने स्टूडियो का सारा ताम जाम इसके अंदर ही बढ़ दिया तो आप देखते रहें कितना सवान इसकंदर मैंने बढ़ा तो और कुछ नहीं है और नीचे की तर कर सकते हैं शूस का डिपार्टमेंट अलग तो आपको पहले अंदर की तरफ से दिखाता हूं यह किस तरह का देखने में लगता है है रूप भाई है हमको है चाहिए रूकने रख कुछ इस तरह की स्पेसिंग देखने में अंदर की तरफ यहां पर जो नीचे वाला में सपोर्ट के लिए इसमें लगी हुए इस तरह की कुछ ज्यादा है भी मट्रियल नहीं है लेकिन आपकी सपोर्ट के लिए काफी ठीक है बैक मतलब इसे स्टेवल अगर यह नहीं होती तो आप देखो बैक की पोजिशन यह राम समुड़िया तो उस चीज को रोकने के ल भागा भागा भिर रहा है तो अब ही दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइसिंग की कितने का मिल देगा मतलब कहां से लिया आता मैं आप कहां से पर्चेस कर पाओगे इसके साथ लोगे तो 200-300 रूपे एक्सिट्रा जाते हैं इसमें काफी बैक मिल जाता है जो की साइज मे compact हो जाता है मतलब जैसे आपने room पे अपना bag डाल दिया आपको कहीं बाहर जाना है थोड़ा बहुत उसमें snacks बगरा डाल के ले जा सकते हो लेकिन उसके quality इतनी जादा मुझे बढ़िया नहीं लगी तो आउसे ना भी लोगे तो चलेगा यह कि school bag के तरह है जो कि हलकी सी quality वाल है तो प्राइसिंग थोड़ी सी अब डाउन होती रहती है आप देखके रखना मतलब जब offer से चलें कोई discount आयो तो एकदम से अपने उस deal को grab कर लेना क्योंकि अभी लेना थोड़ा सही नहीं रहेगा क्योंकि प्राइस जादा चल रही है तो compartment की तो बात हो गई देख लिया तो उस price point पर काफी अच्छी elegant looking आपको provide कर देता है मतलब देखने के बाद ऐसा नहीं लगेगा कोई आपकी एक सस्ता सा bag use कर रहे हैं इसकी बात इसके जो price है मतलब budget friendly हो जाता है जो ए features आपको allow कर रहा है इस price पर वो काफी सही लगा मुझे comfort के मामले में जरा भी मुझे compromise नहीं लगा बाकि इसका budget बडाकी से और अच्छा बनाया है जा सकता है लेकिन जिस price पर आ रहा है comfort काफी बडिया लाओ करता है यहां पर आपको इस अंदर rain cover भी देखने के लिए मिल जाता है जो की काफी सही बात है और प्लेन नहीं है यह मुझे काफी सही लगा मतलब जै के लिए अलग से dedicated space देखने के लिए जाता है लेकिन उसमें कमिया है वह अभी कमियों में गिनेंगे ना अभी थोड़ी अच्छा ही बता देता हो वहले 36 months की इसमें warranty आ जाते है आपकी buckles वगर की straps की fabric की मतलब regular usage से कोई दिक्कत होती है तो 36 months तक की इसमें warranty है वह आप उनक क्योंकि बात कर लें आपकी बहुत प्यार वरसादी आप तुम पर थोड़ी सी इनकी कमिया बताई जाए क्या क्या दिक्कत है सबसे बड़ी कभी पताए जिसमें क्या लगी मुझे जो इसका main compartment है उपर की साइड आपको थोड़ा सा खोल के दुबारा दिखाता हूं जो कर आप रख रहे हो माइन में थोड़ा सा रहता है कि लोग लगा लें तो ज्यादा बैठर रहेगा यहां पर इस तरह की कुछ यह रसी वाला स्ट्रिंग्स वाला सिस्टम है तो आप इसमें कैसे भी लोग नहीं लगा पाऊगे दूसरी इसकी जो मुझे कमी लगी वह लगी एक इसकी पॉकेट को लेकर मैं आपको दिखाता हूं जो हमारी वेस्ट वाली जो पॉकेट देखने में जाती है यह वाली इसका यूज मतलब उनके लिए नहीं हो पाने वाला जो थोड़े से हैल्दी है अभी तो मैं थोड़ा सा वेट कम कर लिया है लेकिन जब ट्रिप प अगर आप थोड़े से हैल्दी हो जाते हो यह थोड़ा सा आगे की तरफ होता तो जादा बैटर रहता है मैं बोलना चाहूंगा कोई टीम ही से देख रही है तो इस वीडियो को यह जो बैग है ना इसकी पोजिशन चेंज करें काफी बैटर रहने वाले अगर यह आगी की सही से सिक्योर कर पाए उसकी कुशनिंग मुझे थोड़ी हल की लगी उस डिपार्टमेंट में थोड़ा सा पीछे रहे गया मतलब वहां पर इस इंप्रूब्मेंट की ज़रूरत है इस बैग को तो यह थी जो इसकी मुझे कुछ कमिया लगी बागी जादा कुछ कम्प्ले आपको मिलता है तो काफी बढ़िया बैग होने वाला है तो और भी काफी सारी रेंज आपको देखनी मिलेगी ओनलाइन जादा सर्च करना ओफलाइन में अगर आपके पास कोई बड़ी मार्किट है आपके पास मतलब आस पास में तो वहां जाकर देख लेना बाकिया आपक अगर आपके ट्रिप वाला जो सीन है वो आपका 12-15 दिन से जादा का है तो आप अपनी लिस्ट में रखना कोई जादा कैपेसेटी वाला बाकिये 65 लेटर वाला मोल देन सफिशेंट है आपके 10 दिन की ट्रिप के लिए और आम से आप इसमें निकाल सकते हैं वो भी विंट मैं विंटर में गया था धियान दीजिए उसमें जैकेट्स थी मोटी-मोटी को और गर्मियों में अगर आप ट्रिप मार रहो फिर तो बहुत ही बड़ा होने वाला है मतलब काफी स्पेस इसके अंदर तो आप अगर थोड़ा सा बजट अगर आपका कम है मतलब जादा कम है आपको बता दिया और भी आप ऑप्शन देख सकते हैं बजट कम है 2000 के करीब का आपका बजट है तो आपको सेजेस्ट करूँगा थोड़ा सा वेट कर लो किया लेकिन पैसे और डालो 200-300 और डालो और इस वाले पर शिफ्ट हो जाना क्योंकि जो इसके नीचे वाले थे मैं तो डाई भी कर लेना तेकिन तीन कर रहे हो तो यह मत लेना फिर कुछ और भी आपको काफी सारा यह वेराइटी देखने के लिए मिल जाए बाकी कुछ भी अगर मैंने में में सब्सक्राइबर जल्दी करने हैं आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे अपने नहीं किसी और वीडियो में इसे तरह की कुछ मसालेदार दमाकेदार एंड इस बार कुछ बड़ा करना है क्योंकि एक लाग सब्सक्राइबर जल्दी करने हम है और आज की वीडियो में नहीं है बाए बाए